News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं आशुतोष तिवारी हाजिर हैं प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ। पहली खबर के बात करते हैं। कोरोना को लेकर जितने भी प्रतिबंध लगाए गए थे उन तमाम प्रतिबंधों को अब प्रदेश सरकार ने हटा दिया है और एक बार फिर से सब जो है सामान्य होने की कगार पर सभी आगे बढ़ गए हैं। हालांकि कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में बहुत पहले से ही कमी देखी जाने लगी थी और स्थितियां सामान्य हो गई थी, लेकिन कोरोना के मद्देनज़र और खतरे को देखते हुए कि खतरा बढ़ने न पाए इसको लेकर पाबंदियां अभी भी लगाई गई थी, लेकिन जो भी पाबंदियां लगाई गई थी उन्हें प्रदेश सरकार ने हटा दिया है, उन्हें सिरे से खारिज कर दिया है और अब स्कूल कॉलेज में सौ फीसदी क्षमता के साथ विद्यार्थियों को बुलाए जाने के आदेश भी दिए जाने लगे हैं। लेकिन वहीं एक और देखने देखा यह भी जा रहा है कि Madhya Pradesh में स्कूल खोलने का विरोध भी किया जा रहा है। भोपाल में बड़ी संख्या में पेरेंट्स स्कूल पहुंचे और आज जो है कोर्ट में उन्होंने याचिका लगाई है। मंत्री ने इस पर चुप्पी साधी है, पालक संघ ने इस पर कोर्ट में याचिका लगाई है। अभी अमेरिका में आप जो खबरें देखिए कि अमेरिका में स्कूल खुलने के बाद लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ रही है और बच्चे अब कोरोना संक्रमण की गिरफ्त में आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लोग परेशान भी हैं। देश और दुनिया से जिस तरह से खबरें सामने आ रही हैं उसे देखते हुए कहीं ना कहीं लोगों की परेशानी भी लाजमी है। भोपाल में स्कूल खोले जाने को लेकर जो विरोध हुआ है, भोपाल के कार्मल कॉन्वेंट स्कूल में एक सप्ताह ऑनलाइन के साथ ऑफलाइन क्लास में बच्चों की उपस्थिति अनिवार्य कर दी गई है। इसके विरोध में बड़ी संख्या में गुरुवार सुबह पेरेंट्स स्कूल पहुंच गए। पेरेंट्स ने स्कूल प्रिंसिपल से मुलाकात की और स्कूल प्रबंधन ने पेरेंट्स से दो दिन का समय मांगा। इसके बाद सभी पेरेंट्स ने स्कूल प्रबंधन को उनके साइन किए एक एक फॉर्म स्कूल को सौंपे हैं। इस तरह प्रदेश के अन्य शहरों में भी विरोध के सुर अब जो हैं निकलने लगे हैं। इधर जागृत पालक संघ Madhya Pradesh भी आज इस मामले में हाईकोर्ट में एक याचिका लगाने जा लगाने लगाने जा रहा है। वहीं इस मामले में अब स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार ने चुप्पी साध ली है और उन्होंने कोई बयान नहीं दिया है। कैमरे पर खुलकर वो अब नहीं बोल रहे हैं। भोपाल के भेल कार्मल कॉन्वेंट स्कूल में गुरुवार की सुबह बड़ी संख्या में केजी से लेकर पाँचवीं कक्षा तक के बच्चों के पेरेंट्स जो है वो पहुंच गए और उन्होंने फॉर्म भर पहले से ही तैयार रखा था। स्कूल में आने वाले पेरेंट्स ने अलग अलग फॉर्म भरकर ऑनलाइन क्लास को अनिवार्य रूप से जारी रखने का अनुरोध किया है। तो ऑनलाइन क्लास के जारी रखने का जहां तक जो देखा जा रहा है तो वो मांग किया जा रहा है और जो पेरेंट्स है वो जो विरोध कर रहे हैं उनकी ये मांग है कि शासन ने ये अनुमति जो है ये निकाली है, लेकिन क्लास लगाने के लिए सभी स्कूलों को आदेश दिए गए हैं, लेकिन ऑनलाइन कक्षाओं को बंद करने के जो आदेश दिए गए हैं इसका विरोध अब पेरेंट्स करने लगे हैं। शासन ने ऑनलाइन क्लास को लेकर स्पष्ट निर्देश नहीं दिए हैं, इसलिए मांग की जा रही है पालक संघ के द्वारा कि अब इस पर भी शासन ध्यान दे। स्कूल नहीं आने वाले बच्चों को भी कोई विकल्प नहीं है, इस पर भी ध्यान देने की बात है और स्कूल द्वारा ऑफलाइन क्लास अनिवार्य कर दिया गया है। तो इन तमाम चीज़ों का जो है वो विरोध किया जा रहा है। अब बात करते हैं दूसरी बड़ी खबर खबर की, जो ऑनलाइन कंपनियां हैं जैसे अमेजॉन और अमेजॉन के अलावा फ्लिपकार्ट लगातार ऑनलाइन शॉपिंग की जाती है। अब लोग घर बैठे शॉपिंग करते हैं और इससे कहीं ना कहीं जो है वो बाज़ार का मार बाज़ार जो है ये काफ़ी बुरी तरह से प्रभावित हुआ है, क्योंकि ऑनलाइन शॉपिंग की वजह से लोग घर से बाहर निकलकर खरीदारी कम करना ही पसंद करते हैं, क्योंकि ऑनलाइन शॉपिंग में रिप्लेस करने का भी ऑप्शन दिया जाता है। अगर किसी को कोई सामान पसंद नहीं आता है तो वो उसे वापस भी कर सकता है। इन तमाम खूबियों की वजह से ऑनलाइन शॉपिंग जो है बढ़ चढ़कर लोग कर रहे हैं। लेकिन अभी पिछले दिनों जिस तरह से ऑनलाइन शॉपिंग के जरिए अमेजॉन के जरिए गांजा मंगवाया गया और गांजा की डिलीवरी भी हुई और इसके बाद जो है एक पॉइजन का केस आया कि जहर मंगाया गया और जहर की डिलीवरी भी हुई, तो उसे खा उसे खाकर एक ने एक आत्महत्या कर ली एक व्यक्ति ने। तो इस मामले ने अब तूल पकड़ लिया है और इसकी लगातार जो है शिकायत हो रही है और अब शिकायत जो है Madhya Pradesh के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा तक पहुंच गई है। उन्होंने एक नोटिस जारी कर यह कहा है कि जो है अमेजन के खिलाफ शिकायत दर्ज की जाएगी और जो भी जिम्मेदार अधिकारी होगा उन्हें आकर जवाब देना होगा, नहीं तो पुलिस जो है अपने तरीके से उन्हें वापस लाएगी। तो ये इंदौर पहुंचे गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने अमेजन के खिलाफ एफआईआर कराने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि वह कंपनी पर केस के आदेश जारी कर चुके हैं। कंपनी पर जहर और गांजे की डिलीवरी जैसे गंभीर आरोप हैं। इंदौर में 18 साल का लड़का अमेजॉन से ऑनलाइन जहर मंगाकर सुसाइड तक कर चुका है। गृहमंत्री ने गुरुवार को कहा है कि इंदौर के केस में उन्होंने अमेजन के अधिकारियों को नोटिस देकर तलब करने को कहा है। अगर वे नहीं आते हैं तो पुलिस वाले तरीके से उन्हें लाएंगे। तो ये थी अमेजन से जुड़ी हुई खबर। और अब बात करते हैं तीसरी बड़ी खबर की। आज एनएसयूआई ने प्रदेश सरकार के विरोध में राजधानी भोपाल में धरना प्रदर्शन किया और सीएम हाउस के घेराव कर घेराव की कोशिश की, जिन पर पुलिस ने लाठियां बरसाई और इसके अलावा पत्थर उछालने पर पुलिस जो है वो गुस्सा गई और पुलिस ने बैरिकेड्स जो है बैरिकेड्स तोड़ रहे कार्यकर्ताओं पर जमकर लाठियां बरसाई। इसमें प्रदेश सचिव जो है वो बेहोश हो गए। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री निवास घेरने निकले भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन एनएसयूआई कार्यकर्ताओं की पुलिस ने रेडक्रॉस अस्पताल के पास भिड़ंत हो गई और कार्यकर्ताओं ने कई जगह बैरिकेड्स उठाकर फेंक दिए। एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने पुलिस पर पहले पुलिस पर पत्थर उछाल दिया। डीआईजी इरशाद डीआईजी इरशाद जो है वली माइक से अनाउंस करते रहे कि कोई लाठीचार्ज नहीं करे, लेकिन पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। इस दौरान एनएसयूआई के प्रदेश सचिव अभिमन्यु तिवारी बेहोश हो गए, उनको अस्पताल भेजा गया। एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया कि पुलिस की लाठी से वे बेहोश हुए हैं। तो ये जो झपट देखने को मिली है इस पूरे इस ये जो पूरा एनएसयूआई का जो धरना था और एनएसयूआई के धरने के बाद जो जिस तरह से सीएम हाउस को घेरने की कोशिश की गई, उसके बाद जो ये लाठीचार्ज की खबरें सामने आई हैं। तो इसमें एनएसयूआई कार्यकर्ता शिक्षा बचाओ देश बचाओ अभियान के तहत गुरुवार को सीएम शिवराज सिंह का के चौहान के आवास का घेराव करने के लिए निकले थे। पीसीसी मुख्यालय पर पहले सभी जुटे थे। वहां पर पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, पूर्व मंत्री पीसी शर्मा और विधायक कुणाल चौधरी, एनएसयूआई के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज कुंदर कुंदन और इसके अलावा एनएसयूआई के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष विपिन वानखेड़े, प्रदेश अध्यक्ष मंजुल त्रिपाठी उपस्थित थे। तो यहाँ से पूरी रूपरेखा तैयार हुई कि किस तरह से सीएम हाउस का घेराव किया जाएगा और जब घेराव करने के लिए कार्यकर्ता आगे गए तो उन पर लाठियां बरसाई गईं। अब बात करते हैं चौथी बड़ी खबर की, जो वैक्सीनेशन से जुड़ी हुई है। वैक्सीनेशन के लिए सुखद भरा खबर जो है वो ये है कि लगातार कार्यवाही की जा रही है और लगातार वैक्सीनेशन किया जा रहा है। अब गांवों में टीम उतर गई है और गांवों में उतरकर लोगों को वैक्सीनेशन वैक्सीनेट किया जा रहा है। आपको बता दें कि लगातार जिस तरह से मुश्किलें सामने सामने आ रही हैं, स्वास्थ्य अमले को कई तरह की परेशानियां होती हैं। कारण ये है कि लगातार स्वास्थ्य अमला गांवों तक जाकर लोगों को वैक्सीनेशन के लिए लगातार प्रयास कर रहा है, लेकिन कई बार देखना ये पड़ रहा है कि लोगों के पास परिचय पत्र तक नहीं होता है। इस तरह में लोगों की पहचान करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन इन मुश्किलों के बावजूद जो है लगातार वैक्सीन लगवाई जा रही है और स्वास्थ्य कर्मी जो है, स्वास्थ्य अमला जो है वो अपना डोज, अपना टारगेट पूरा करने के लिए लगातार प्रयास कर रहा है। तो ये तस्वीरें जो अलग-अलग सामने आ रही हैं, कहीं परिचय पत्र नहीं है तो कहीं लोग वैक्सीनेस वैक्सीनेशन के लिए तैयार नहीं है, वो स्वास्थ्य अमले को देखकर भागने लगते हैं, लेकिन फिर भी स्वास्थ्य अमला लोगों को समझाइश देकर वैक्सीनेशन करा रहा है। Madhya Pradesh के जिलों में जंगल, खेत खलिहान और मवेशी चराने वाले लोगों को तलाश कर टीका लगाया जा रहा है। ये टीका शासन की तरफ से पी डब्ल्यू आई की पहल करते हुए लगाए जा रहे हैं। ऐसे लोगों की तलाश कर उन्हें टीका लगा रहे हैं जिनके पास कोई परिचय पत्र नहीं है। तो ये थी प्रदेश की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के साथ हम रोजाना आपके बीच हाजिर होते रहेंगे। आप बने रहे विन्ध्या टाइम्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.